हाई फ्रेंड मेरे एक और ब्लॉग वीडियो में है आपका स्वागत जैसा कि आप लोग जानते हैं मैं हूं नील चोहान और आज हम लाए हैं आपको एक बगीचा में जहां की बहुत सारे क्यारे हैं और पेड़ पौधे हैं तो आज अब हम आपको वहां का भीव तो चलिए मेरे सार देखिए यहां कितने प्यारे प्यारे प्राकृतिक नजारे हैं पेड़ पौधे लगे हुए हैं बहुत सी पनीरिया लगी हुई है और बहुती खुबसूरत सा विव आपको मेरे सार देखने को मिलेगा तो इसलिए बने रहे हैं नील चोहान के साथ में दोस्तों यह है कितना बड़ा यहां से वहां तक यह जो लगे हुए है क्यारियां लगी हुई है यह तो इस एरिया में यह टमाटर की क्यारियां है दोस्तों जो टमाटर जैसे रेड़ वाले जो टमाटर रहते हैं उसकी क्यारियां है यह सब और ये जो पेड़ है ये पेड़ है पलम का पेड़ है ये कहीं कहीं इसमें पलम भी आए हुए है और ये जो बीच में ये वाला आगे वाला पेड़ भी पलम का है और ये वाला पेड़ है दोस्तों ये वाला पेड़ है आपको अनार का पेड़ है ये देखिए और इसी के बीच में क्यारिया लगी हुई है और ये आगे वाले मिक्स पेड़ है यहां पे अनार का पेड़ है प्लम का पेड़ है और इसके जो क्यारियों के आगे वाला खेद है ये मटर का खेद है जो की फली मटर रहते हैं हरे वाले उनका खेद है आगे वाला और ये वाल कितनी सुन्दर लगी हुई है टमाटर और उपर तक टमाटर की क्यारियां है दोस्तों और जो इसके इसके नीचे वाली जो क्यारियां है देखिए यो यह है शिंबला मिर्च यह बैंगन की क्यारिया है है दोस्तों यह बैंगन है हाँ यह वाले बैंगन की क्यारियां है दोस्तों और इतने में यह देखिए और यह वाली मिर्च और शिंबला मिर्च की क्यारियां है दोस्तों और यह वाले मिर्च की क्यारियां दोस्तों मिर्च लगा हुआ है यह देखिए और इस साइड में जाएंगे तोस्तों मिर्च की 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 देखिए तो यह वाला जो आगे वाला खेत है दोस्तों वो आगे वाला खेत मटर का खेत है यह देखिए कितने सुन्दर सुन्दर इसमें मटर लगे हुए है आपको दिखाते है नस्दीक से यह देखिए कितने प्यारे मटर लगे हुए दोस्तों बहुत ही प्यारे यह बहुत वड़ा खेत है, मतर का यहां से लेके वहां तक देखिए, उपर तक यह अनार का पेड़ है, रेड रेड इसमें देखिए, कितने सुन्दर फूल लगे, वह हैं दोस्तों, और इस साइड भी देखिए, इस साइड में यह अनार के पेड़ पौदा लगे हुए है, अनार का पूरा बगीचा है, यह देखिए, यह पानी का टेंक बनना हुआ है, जो यह इदर उदर की फसले है, यहां को पानी वानी देने के लिए, यहां टेंक में पानी जमा किया जाता है, तो फिर यहां से खेतों में पानी जाता है, दोस्तों, यह पाइप लगी हुए है, वह अनार वाले खेत में देखिए, और उदर वाले खेत में दोस्तों, यह पीले फीले फूल वाले पेल लगे हुए है, तो यह शकैश बोला जाता है, शकैश के पेड है यह, इस वाले खेत में शकैश और यह, साथ में मक्कई की जो पेड लगाए गए है, दोस्तों, इसमें भी देखिए, अनार के कितने सुन्दर सुन्दर पेड है, अभी फूल खिले हुए है, अनार में दोस्तों, और यह जो बिशाल का बड़ा सा पेड दिख रहा है, यह चीमू का पेड बोला जाता है, इसको, इसमें रेड रेड कलर के चीमू आए हुए है, देखिए, चीमू फल, कर दो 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 क और आगे हम टमाटर के क्यारा में और उसके बाद में ऊपर दिखाते हैं आपको टमाटर लगाए वी घए चोटे-चोटे ये देखिए दोस्तो इस खेट में टमाटर भी लगाए गए हैं जाता है, कल इस खेट को पानी दिया गया है तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है एकदम यह नहीं मतलब जो पनीरिया है वो नहीं लगाई गई है अभी टमाटर तो इसमें निदाई गुडाई गेर करके फिर काफी महीना में यह बड़े हो जाते हैं तो फिर इसमें टमाटर आना शुरू हो जाएंगे लेकिन अभी तो बहुत छोटे हैं दोस्तों और इसके उपर वाले जो खेत में ग्रीन ग्रीन दीख रहा है यह है कि दनिया हम आपको धनिया विनस्दीक से दिखाते हैं चलिए दोस्तों बहुत ही खुबसूरत नजारा पपी है पीव पीव बोले जा रहा है देखिए दोस्तों और यह पलम का पेड़ इसमें एक दाना आया हुआ था अभी दिखी ने रहा है अभी बहुत चोटे हैं पलम तो दीख भी नहीं रहे हैं दोस्तों यह है यह सेव का पेड़ है दोस्तों सेव का पेड़ अभी इसमें कटाई विए रहे हुई थी तो इसलिए इसमें थोड़ा कम लगे हुआ है यह देखिए सेव दिखाते हम आपको यह सेव लगा हुआ है दोस्तो चोटे में सेव कुछ इस तरह के होते हैं फिर ये बहुत बड़ा पेव मतलब काफी फल बहुत बड़ा से बन जाता है ये एपल है ये दोस्तो एपल ट्री एकी खेत में बहुत कुछ है और ये देखिए यहां कितना गुच्छा लगा हुआ है एकदम सेव का एकदम फुल है ये और ये टमाटर का खेत और ये इदार में देखिए धनिया पत्ता लाइन्ज में लगे हुआ है देखिए दोस्तो ये वहां तक धनिया पत्ता लगा हुआ है और उपर भी धनिया पत्ता ही लगा हुआ है दोस्तो ये नया वाला है और उपर वाला खेत में थोड़ा बड़ा हो चुका है धनिया पत्ता उसमें तो फूल भी आ चुके है और यहां देखिए मटर कितने खुब सोरत है लगे हुए पेड़ में एक दम फूल पेड़ है मटर के साथ आप लोगों ने खेत जिसमें बहुत सी फल लगे हुए है बहुत सी सबजियां क्यारिया लगी हुए है दोस्तो तो चलिए आज के ब्लॉग वीडियो को करते हैं यहीं पिसमा मिलते हैं किसी नेक्स ब्लॉग वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर बाई बाई दोस्तो